omshanti. तीस जनवरी के शुरू में आपका स्वागत है। डायमण्ड बन डायमण्ड को देखना मतलब अपने अंदर अच्छाइयाँ देखना, तभी जाकर के हम किसी के अंदर अच्छाई देख पाएँगे। अगर हम अपने जीवन से असंतुष्ट हैं, क्यों? क्योंकि हमारी लौकिक इच्छाएँ पूरी नहीं हो रही हैं, तो हम औरों से भी असंतुष्ट रहेंगे, तो हम डायमण्ड नहीं बन सकते। अगर हम डायमण्ड नहीं बन सकते हैं हम, तो हम औरों के अंदर भी हम कालापन देखेंगे। तो परमात्मा कहते हैं सम्बन्ध-सम्पर्क में आते हैं डायमण्ड बन डायमण्ड को देखने वाले बेदाग डायमण्ड भवा। किसी और के अंदर अगर हम फ्लॉज देखेंगे, गलतियाँ देखेंगे, कमजोरियाँ देखेंगे, तो हम डायमण्ड नहीं बन पाएंगे, हमारे ऊपर दाग लगने शुरू हो जाएंगे। मन में दाग, संकल्प रूपी दाग, इम्प्योर थॉट्स के दाग, नेगेटिव थॉट्स के दाग। बाप दादा की श्रीमत है कि डायमण्ड बन डायमण्ड को देखना। पहले क्या बनना? डायमण्ड बनना, मतलब कि प्योर, मतलब कि वैल्यूबल, हमारे थॉट्स वैल्यूबल हो, हमारे संकल्पों में शक्ति हो, पवित्रता हो, हलचल ना हो। चाहे कोई आत्मा काला कोयला, सोचो जरा बाबा क्या कह रहे हैं, चाहे कोई आत्मा काला कोयला, मतलब उसके अंदर इतनी गंदगी हो, उसके अंदर संकल्प इतने इम्प्योर हों, सबसे नीच संस्कार हों, सबसे इम्प्योर थॉट्स हों उसके, उसको कहते हैं काला कोयला, एकदम तमोगुणी हो, लेकिन आपकी दृष्टि पड़ने से उसका कालापन कम हो जाए। लेकिन हमारी दृष्टि कैसी होनी पड़ेगी उसके लिए? न्यारा, प्यारा, अशरीरी, दिव्य गुणधारी, शुभ भावना शुभकामना वाला। मेरा आत्मा भाई है, अनजान है, अज्ञानी है, उसकी गलती नहीं है। अमृत वेले से रात तक जितनों के भी संपर्क संबंध में आओ, सिर्फ डायमण्ड बन डायमण्ड देखते रहो। किसी भी विघ्न अथवा स्वभाव के वश डायमण्ड पर दाग न लगे। किसी भी विघ्न, कोई हमारे जीवन में विघ्न आता है या कोई विघ्न डालता है, उस कारण से हमारे अंदर किसी के प्रति अशुद्ध संकल्प, अपवित्र संकल्प, गाली गलोच, बद्दुआ निकलना, ये हम आत्मारूपी डायमण्ड में कालकपन ले आएगा। तो किसी भी विघ्न अथवा स्वभाव के वश डायमण्ड पर दाग ना लगे। मेरा स्वभाव अलग है, उसका स्वभाव अलग है, हमें पसंद नहीं आया उसकी नेचर, उस कारण से हमने उसकी बुरी नेचर के बारे में बात करना शुरू कर दिया, इसको चित्त में रख लिया। चाहे अनेक प्रकार की परिस्थितियों के विघ्न आए, लेकिन आप ऐसे पावरफुल बनो जो उसका प्रभाव ना पड़े। वो तभी नहीं पड़ेगा जब हमारे संकल्प बहुत प्योर होंगे, पावरफुल होंगे। नहीं तो अगर हम भी उनके जैसे सोचना शुरू करते हैं, अगर हम विघ्न में आकर के नुक्स निकालना शुरू करते हैं, गुस्सा होना शुरू करते हैं, फ्रस्ट्रेट हो जाए, तो फिर हम डायमण्ड नहीं हैं, हम काला कोयला बन गए उनके जैसा ही। तो हमें परमात्मा की नज़र में क्या बनना है? omshanti.